हेलो, सो गुड इवनिंग, शुभ संध्या। तो हम लोगों ने लास्ट क्लास, जो इससे पहले वाला जो लेक्चर हम लोगों ने देखा है, उसमें हम लोगों ने देखा था open circuit test. Open circuit test क्यों करते हैं, कैसे करते हैं, सारी चीजें हम लोगों ने बारीकी से देखा। हमने आपको बताया था कि टाइप टेस्ट हो या रूटीन टेस्ट हो, दोनों में से कोई भी टेस्ट हो, दोनों टेस्ट में ये इंक्लूडेड है ओपन सर्किट टेस्ट। और तो आज का जो टॉपिक है वो है हमारा शॉर्ट सर्किट टेस्ट। क्या है? शॉर्ट सर्किट टेस्ट है आज का टॉपिक। ये शॉर्ट सर्किट टेस्ट है, ओपन सर्किट टेस्ट हम लोगों ने पढ़ लिया है, ठीक है। यहां तक क्लियर है, ये समझ में आ गई है? तो चलिए, तो हम लोगों का शॉर्ट सर्किट टेस्ट की बात करते हैं। हम लोग होता क्या है ये शॉर्ट सर्किट टेस्ट, कारण क्या है कि एक हमने ओपन सर्किट फाइंड किया और एक हमने शॉर्ट सर्किट फाइंड किया, ठीक है, ये चीजें हो गई। हम लोग फिर से एक वाट मीटर लेंगे। क्या लेंगे? वाट मीटर लेंगे। वो वाट मीटर कैसा होगा? एक वाट मीटर में हम लोगों का ये करंट कॉइल होता है और एक प्रेशर कॉइल होता है, दो कॉइल हम लोग यूज करते हैं। यहां पर इसके साथ है ना एक हमारा एमीटर लगा रहता है और ये जो है ये हमारा वाट मीटर है, ये हमारा वाट मीटर है, ठीक है गुरु, क्लियर। और पैरेलल में हम लोग जो है वो वोल्ट मीटर यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? वोल्ट मीटर पैरेलल में, ठीक है, क्लियर हो गया ये। तो ये हम लोग प्रॉपर एक डायग्राम लेकर के आ रहे हैं, ध्यान से देखना, ठीक है। तो ये हम लोगों ने ड्रॉ कर लिया। तो ये हम लोगों का एक एमीटर। अब यहां पर जो है क्या कुछ क्या चेंजिंग है, तो यहां पर हम लोग हाई वोल्टेज वाइंडिंग लेते हैं, मतलब इसका नंबर ऑफ टर्न्स सेकेंडरी से ज्यादा होगा। ये हम लोग क्या लेते हैं, यहां हाई वोल्टेज वाइंडिंग लेते हैं।
तो एक्चुअली अब ये अब जो है ये हम लोगों का एमीटर हो गया, ये हम लोगों का वाट मीटर हो गया और ये हम लोगों का वोल्ट मीटर हो गया। क्लियर है ये? ये पूरा क्लियर है, है ना? और ये जो है इसको हम लोग बोलते हैं हाई वोल्टेज वाइंडिंग। होता कारण, कारण भी है इसका, कारण भी है, लॉजिक भी है। और ये जो है ये हम लोगों का जो है लो वोल्टेज वाइंडिंग है, मतलब सेकेंडरी साइड, लोड के साइड हम लोग कौन सा वाइंडिंग रखेंगे, लो वोल्टेज वाइंडिंग। और ये जो है ये शॉर्ट होगा एक मोटा वायर से, है ना, मोटा वायर से। समझ में आ गई बात? लो वोल्टेज वाइंडिंग। अब देखो क्यों लो वोल्टेज है, तो हमने बताया था कल, आपको नोटिस कराया था कि जब लो वोल्टेज रखते हैं, जिस भी वाइंडिंग का लो वोल्टेज होता है उस वाइंडिंग का करंट क्या होता है, हाई करंट होता है, हाई करंट होता है। तो हम लोग यहां से शॉर्ट सर्किट ही तो मेजर कर रहे हैं, तो ये वोल्टेज तो जीरो हो गया है, सेकेंडरी वोल्टेज तो जीरो, क्योंकि ये तो शॉर्ट सर्किट है, शॉर्ट सर्किट है। गुड इवनिंग बाबू। तो ये जो, ये जो हमारा शॉर्ट सर्किट है, शॉर्ट सर्किट में क्या होता है, हमारा वोल्टेज जीरो हो जाता है, है ना। तो यहां से जो है करंट क्या है, मैक्सिमम है, बहुत ज्यादा है, I S C short circuit current, ये शॉर्ट सर्किट है, ये high voltage, low voltage, high current. अब देखो, अब सीधी सी बात है, तो बोलोगे कि अच्छा एक बात और कि सर हाई वोल्टेज तो है, हाई वोल्टेज है, that means इधर हमारे पास क्या है, लो करंट है, क्या है, लो करंट है। लेकिन इस हाई, अब ये जो हाई वोल्टेज है, तो इस हाई वोल्टेज के कारण, due to high voltage we have suffering a disadvantage due to high voltage, that disadvantage is the insulation failure. Voltage के कारण हमारा क्या होगा, इंसुलेशन फेल हो सकता है। हाई वोल्टेज है और इधर क्या है, वोल्टेज जीरो है, मतलब यहां वोल्टेज मैक्सिमम है, लेने वाला कोई नहीं है, है ना। तो सारा हाई वोल्टेज क्या करेंगे हम लोग लेकर के इतना, है ना। तो हम लोग क्या करते हैं, ये जो इनपुट दे रहे हो ना, क्या दे रहे हो, इनपुट दे रहे हो ये, तो यहां पर हम लोग क्या करते हैं, एक वेरिएबल लगा देते हैं जो कि वोल्टेज को कम कर देता है, रेटेड से भी कम कर लेता है। तो यहां पर जो है हम लोग क्या बोल देंगे कि सर एक वेरिएबल लगा लीजिए, एक वेरियक टाइप का हम लोग यूज कर लेते हैं जो सप्लाई देता है।
वोल्टेज। तो ये जो है ये अब क्या हो गया, ये जो है ये जो वोल्टेज है, है ना, तो ये इसको हम लोग क्या बोल दिए, वेरिएबल वोल्टेज, है ना, वेरिएबल वोल्टेज सप्लाई। ये, ये सप्लाई ये क्यों लगाया हमने, ओपन सर्किट में तो ऐसा कोई कहानी नहीं था, है ना। Total in for open circuit test we have no need in this type of instrument variable voltage supply, but यहां क्या है अब हम लोगों को चाहिए, ठीक है, क्या चाहिए, वेरिएबल वोल्टेज सप्लाई, क्योंकि हम लोगों ने क्या यूज कर लिया है, हाई वोल्टेज, क्या यूज कर लिया है, हाई वोल्टेज, और इधर क्या यूज कर लिया है, लो वोल्टेज। एक प्रश्न है कि short circuit test done at, तो ऑप्शन है low voltage winding, high voltage winding, बोलिए, है ना, all of these, all of these, ठीक है, एंड नन ऑफ दीज। तो देखिए हमारे पास दो, मैंने एक अप्रॉक्स आपको एक प्रश्न किया है, तो बताइए कौन सा ऑप्शन होगा। तो हम लोग क्या बोलेंगे कि सर शॉर्ट सर्किट टेस्ट है, सीधी सी बात है, सिंपल सा एक कहानी स्टोरी है कि sir during short circuit that means we need high current. हमारे पास क्या होना चाहिए, हाई करंट, और हाई करंट के लिए हम लोग हमेशा क्या करेंगे, लो वोल्टेज वाइंडिंग लेंगे। तो हम लोग जो शॉर्ट सर्किट टेस्ट करेंगे वो हमारे पास क्या होगा, लो वोल्टेज वाइंडिंग होगा। क्लियर हो गया, क्या हो गया, ये लो वोल्टेज वाइंडिंग हो गया। और ये अब देखो यहां पर जो ये टेस्टिंग हम लोग करते हैं, ये टेस्टिंग में हम लोग ये जो मेजर करेगा ये क्या करेगा मेजर, है ना, वाट मीटर क्या करेगा मेजर, और वोल्ट मीटर क्या करेगा। ये एमीटर है जो करंट मेजर करने के लिए हम लोगों ने यहां यूज किया है। ये एमीटर है, ये वाट मीटर है, ये वाट मीटर है, ठीक है, और ये जो है हमारा, ये हमारा वोल्ट मीटर है, ये वोल्ट मीटर है। तो वोल्ट मीटर क्या मेजर करेगा, वोल्टेज। वाट मीटर क्या मेजर करेगा, पावर, और एमीटर क्या मेजर करेगा, हमारा करंट। क्लियर हो गया। तो लो वोल्टेज साइड हम लोग टेस्टिंग करते हैं। क्लियर हो गया ये चीज, ठीक है। तो ये प्रश्न यहां पर शॉर्ट आउट हो गया। अब है कि सर हम लोग हाई वोल्टेज से बचने के लिए क्या यूज करते हैं, है ना। तो हम लोग हाई वोल्टेज से बचने के लिए हम लोग वेरिएबल वोल्टेज सप्लाई यूज करते हैं, जो कि अप्रॉक्स 5% कर देता है, approx 5% of the rated voltage, of the rated voltage.
रेटेड वोल्टेज मतलब अब इतना कम वोल्टेज है। कल हमने डिस्कशन किया, लॉसेस में डिस्कशन करेंगे कि सर अब तो ये चीजें यहां पर क्लियर हो गई कि कोर लॉसेस जो है, कोर लॉसेस या आप इसको क्या बोलते हो, आयरन लॉसेस, आयरन लॉस, ये दोनों जो डिपेंड करता है ये किस पर डिपेंड करता है, वोल्टेज पर, वोल्टेज पर। अब देखो यहां हाई वोल्टेज होते हुए भी हम लोग ओनली 5% सप्लाई दे रहे हैं, इसका मतलब यह है कि हमारे पास वोल्टेज बहुत ही कम है और इधर तो जीरो है, लेने वाला कोई नहीं है, तो वोल्टेज है ही नहीं। अप्रॉक्स हम लोग क्या किए, वोल्टेज को नेगलेक्ट कर दिए। तो वोल्टेज यदि नेगलेक्ट हुआ तो कोर लॉस और आयरन लॉस भी नेगलेक्ट हो गया, और कोर लॉस और कोर लॉस को हम लोग क्या बोलते हैं, eddy current plus hysteresis loss, दोनों मटेरियल लॉस है। तो ये जो लॉसेस है ये भी नेगलेक्ट हो गया, क्योंकि वोल्टेज तो यहाँ नेगलेक्ट है, तो ये भी नेगलेक्ट हो गया। तो इस टेस्ट में इस दोनों का कोई काम नहीं है, किसका, कोर लॉस का या एडी करंट का या हिस्टेरिसिस लॉस का, यहाँ कोई काम नहीं है। क्लियर हो गया ये कंसेप्ट, ये समझ में आई चीजें आपको। तो ये यहाँ पर आपको सॉर्ट आउट करना है। वोल्ट मीटर, आप देखो ये सारी चीजें हम लोग देखते हैं। दूसरी चीज ये क्लियर हो गया, तो इसको अभी हम लोग यहां पर सॉर्ट आउट कर लेते हैं। ठीक है बाबू, ठीक है। ये हमारा एक तरह से ये हमने इसको थोड़ा सा, ठीक है, चलिए ये हो गया। तो ये हमारा 5% जो है ये रेटेड वोल्टेज हमने दिया है। ठीक है, समझ में आ गया, क्लियर हो गया ये चीज। अब सुनिए, तो सेकेंडरी करंट जो है आईएससी, ये क्या है, मैक्सिमम है, ये शॉर्ट सर्किट करंट है, दैट मींस मैक्सिमम करंट है। और जब मैक्सिमम करंट है, कौन सी करंट है, मैक्सिमम करंट है यहां, तो इसका मतलब क्या बनता है कि करंट जो है ये बहुत हाई है। करंट क्या है, हाई है, वोल्टेज है ही नहीं, तो करंट क्या बचा, सबसे ज्यादा। तो सर इस लॉस से हम लोग, इस टेस्ट से हम लोग, इस टेस्ट से हम लोग कौन सा लॉस कंसीडर करेंगे, तो हम लोग जो लॉसेस निकालेंगे वो है कॉपर लॉस। कौन सा लॉस निकालेंगे, कॉपर लॉस हम लोग फाइंड करेंगे। तो हम लोग यहां पर कॉपर लॉस फाइंड करेंगे, आई स्क्वायर आर लॉसेस।
तो अब आपसे एक प्रश्न है यहां, प्रश्न ये है, सुनना, कि which types of losses, which types of losses, which types of losses we can find, we can find from short circuit test। बताइए। ऑप्शन है कॉपर लॉसेस, दूसरा ऑप्शन है कोर लॉसेस, तीसरा ऑप्शन है, है ना, थर्ड ऑप्शन है आपका मैकेनिकल लॉसेस, और फोर्थ ऑप्शन है हमारा कोई, कोई भी एक ले लीजिए फ्रिक्शन लॉसेस। तो हम लोगों ने क्या लगाया टिक, क्या लगाया सर? कॉपर लॉसेस हम लोग फाइंड कर लेंगे इस लॉसेस से। कारण क्या है कि यहां पर शॉर्ट सर्किट के कारण यहां पर हम लोगों के पास मैक्सिमम करंट है। क्या है? मैक्सिमम करंट है। क्लियर हो गया ये चीज? बताइए समझ में आया या कुछ और बच रहा है, बच रहा है, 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 बोलिए। हो गया ये। तो हम लोग यहां पर फाइंड आउट कर लेंगे। अब जो है, अब देखिए यहीं पर अभी कहीं नहीं जाना है, इसी को देखना है कि सर ये वोल्ट, वोल्ट मीटर क्या रीड करेगा। अब सारे के सारे पैरामीटर वोल्ट मीटर जो रीड करेगा वो क्या रीड करेगा? वोल्ट शॉर्ट सर्किट वोल्टेज की शॉर्ट सर्किट वोल्टेज हम लोग को कितना मिलना है, है ना। ये हम लोगों को <coughs> शॉर्ट सर्किट वोल्टेज हम लोगों को कितना मिलना है, ठीक है। ये क्या रीड करेगा? ये वाट मीटर। तो वाट मीटर जो रीड करेगा पावर रीड करेगा, <coughs> पावर रीड करेगा। कौन सा पावर? इनपुट पावर। और <coughs> input power is equal to यहां पर क्या, कौन सा losses? Copper losses, that is the I, है ना, I short circuit square into R S का स्क्वायर। या यहां पर आप ये आर एस मतलब कि सेकेंडरी का जो रेफरिंग करके हम लोग यूज करते हैं वो भी यूज कर सकते हो। तो यहां पर हम लोगों को कौन सा कंपोनेंट मिल गया? वोल्टेज, शॉर्ट सर्किट करंट भी फाइंड, ये रेजिस्टेंस भी फाइंड हम लोग कर सकते हैं। बोलिए क्लियर हुआ? तो ये जो चीजें हैं यहां से हम लोग जो आ, या इनपुट करंट जो भी दे रहे हो, आप इसको इनपुट करंट भी बोल दीजिए, यहां पर आप इनपुट करंट भी ले लीजिए।
वो आप पर डिपेंड करेगा। Input current into R S naught, R S naught इधर रेफरिंग रेजिस्टेंस। अब यदि ये मान लीजिए कि आपसे ये पूछ लिया कि ये बताइए क्या होगा, क्या पूछ दिया आर एस, तो हम लोग क्या करेंगे, यहां से हम लोग क्या फाइंड कर सकते हैं, है ना। चलिए, तो सर्दी का मौसम है, है ना, तो यहां से हम लोग क्या फाइंड करेंगे, R S is equal to हम लोगों का P C U upon I P का स्क्वायर, सॉरी, है ना, सेकेंडरी ये कॉपर लॉसेस। एक्चुअल में यहां पर जो है वो वाट मीटर जो हम लोगों का क्या करने वाला है, कॉपर लॉसेस हम लोगों का फाइंड कर लेंगे। क्लियर हो गया, ये चीजें हो गई। अब यहां से यदि पूछे कि इंपीडेंस कितना होगा, प्राइमरी इंपीडेंस निकाल लीजिए, तो इंपीडेंस इज इक्वल टू क्या, वोल्टेज बटे प्राइमरी करंट। बोलोगे नहीं सर ये सब कहां से आप फाइंड कर रहे हैं, ये क्या है, मैं बताता हूं आपको। ये चीजें तो हो गई यहां, इसके इक्विवेलेंट एक यदि डायग्राम यदि बनाते हो आप, इसके इक्विवेलेंट यदि आप एक डायग्राम बनाने की कोशिश करोगे, है ना, इसके इक्विवेलेंट, ठीक है, तो मैं आपको बताता हूं। यहां ये हमारा एक रेजिस्टेंस है, ये हमारा रिएक्टेंस है, ये हमारा शॉर्ट सर्किट है जो कि हम लोगों का करंट है ये, और ये हमने ले लिया वोल्टेज, ये वोल्टेज शॉर्ट सर्किट वोल्टेज, यहां से आईपी दे दो या शॉर्ट सर्किट करंट फाइंड कर लो, ये हमारी चीजें हैं, है ना। ये हमने क्या किया, रेफर कर लिया प्राइमरी साइड, क्योंकि सेकेंडरी साइड तो शॉर्ट सर्किट हो चुका है, तो ये हमने ले लिया आर पी नॉट और एक्स पी नॉट, ठीक है। तो ये क्या मिल गया हम लोगों को, जेड पी, क्या मिल गया, जेड पी, ठीक है। तो यहां पर जो है आप एक काम करना, यहां जो आर एस लिखे हो ना, आर एस मत लिखना, अकॉर्डिंग टू डायग्राम हम लोग आर पी नॉट ले लेंगे, प्राइमरी रेजिस्टेंस ले लेंगे, ठीक है, क्लियर हो गया। तो अब जो है ये हम लोग यहां पर फाइंड आउट कर लेते हैं। तो ये हम लोगों का क्या हो गया हमारा, Z P is equal to क्या आ जाएगा, V S C upon I P. तो हम लोग क्या क्या फाइंड किए हैं, तो हम लोग फाइंड किए हैं, सुनना, हम लोग फाइंड किए हैं यहां कॉपर लॉसेस, क्या क्या फाइंड किए हैं, copper losses, Z P, R P, एक्स पी हम लोग ये भी फाइंड कर सकते हैं, X P naught is equal to under root Z P square upon R P naught का स्क्वायर। तो ये सारा हम लोग फाइंड कर सकते हैं, है ना। ये हम लोग <clears throat> रेफरिंग ले रहे हैं, रेफरिंग यूज किए हैं। और ये हम लोग तीसरा power, copper losses is equal to input power, ठीक है। शॉर्ट सर्किट में यदि आप देखोगे, शॉर्ट सर्किट में हम लोगों का ये देखना, ये चीज, ये जो होता है ये थिक वायर से हम लोग शॉर्ट करते हैं, ये थिक कॉपर वायर होता है, ये थिक कॉपर वायर से हम लोग इसको शॉर्ट सर्किट करते हैं। किससे करते हैं? एक मोटा वायर से इसको हम लोग शॉर्ट सर्किट करते हैं। क्लियर हो गया? तो ये हम लोगों का शॉर्ट सर्किट टेस्ट था जो कि सेकंड टेस्ट है, ठीक है बाबू। कल से हम लोग एफिशिएंसी पर डिस्कशन करेंगे और हम लोग हम लोग आपको ढेर सारा प्रश्न मतलब जो है न्यूमेरिकल भी इसमें हम लोग न्यूमेरिकली भी ले जाएंगे आपको। Thank you, कल मिलते हैं फिर आपके साथ।